कोविट टीका नहीं लगवाने पर छिन सकती है आवा जाही की अजादी ये मैं नहीं कह रहां ये आज का हिंदुस्तान अख़वार है चार दिसंबर का जिसमें ये ख़बर छपी है इसके अनुसार क्या कहना है कि अगर आपने कोविट टीका नहीं लगवाया तो आपके आने जाने की अजादी छिन सकती है इस ख़बर के अनुसार देश के राज्ये जैसे केरल का उधारन दिया गया है दिल्ली का इसमें दिया गया है तम्मिल नाडू का दिया गया है इस ख़बर में कि वहाँ पर क्या-क्या पबंदियां लगाने की त्यारी हो रही है विदेशों के बारे में भी इसमें लिखा गया है कि अमेरिका में क्या पबंदियां लगा रही है न्यूजिलेंड में क्या पबंदियां लगाई जा रही है लात्विया में क्या पबंदियां है आस्ट्रिया में नीदर लैंड में सिंगापूर में इन सारे देशों में क्य पबंदियां लगाई है तो देखे आप की आजादी कैसे चिन सकती है अख्वार ये लिखता है ओमिकॉन की दस्तक से क्रोना की तीसरी लहर की आशंकाओं के मद्दे नज़र कई राजियों ने सक्ति बढ़ा दी है केरल में जहां कोवीटी का नहीं लगवाने वाले लोगों से मुफ्त इलाज की स्वीदा छीनने का फैसला किया गया है वहीं दिल्ली में 15 दिसंबर से ऐसे लोगों के सरवजनिक स्टलों पर परवेश करने पर रोक लग सकती है जी हां यह मैंने अपनी पहली खबर में भी यही दिव बताया था आपको मैं हूं परफेसर शोक रोडा सच्च न्यूस 24-7 से आपके लिए लाया हूं सच्ची खबरें और यह खबर है आज की अख़बार हिंदुस्तान के सोजन्ने से इस अकवार के अनुसार केरव में क्या नियम लागू होने जा रहा है सरकारी करमियों की हर हफते rti pcr जहांच होगी यानि कि अगर आपने टीका नहीं लगवाया तो आपके हर अफ़ते RT-PCR की जाँच होगी और साथ में आपको एक certificate भी देना पड़ेगा कि आपने टीका क्यों नहीं लगवाया केरन के मुख्य मंत्री पिंडरई विजियन ने स्पष्ट किया था कि जो लोग किसी अलर्जी या बिमारी के चलते टीका लगवाने से परेज कर रहे हैं उन्हें इस संबंद में एक सरकारी डॉक्टर की ओर से जारी चिकिस्सा फर्मान पत्र पेश करना होगा यहीं नहीं टीका लगवाने वाले सरकारी करमचारियों और शिशकों को हर हफ़ते आर्टी पीसी आर चांज से गुजरना परेगा यह केरल के संबंद में है और दिल्ली में क्या नियम लागू होने जा रहा है ज़र ध्यान से सुनिये देश की रायदानी दिल्ली में सरवजनिक सरलों पर प्रवेश लोकने की त्यारी में लगी होई है दिल्ली सरकार ज्यानिकि अगर आपने टीका नहीं लगवाया तो 15 दिसंबर से आपको ना मेट्रो मिलेगी ना बस मिलेगी ना कैम मिलेगी देखिए अख़वार में क्या लिखा है दिल्ली में 15 दिसंबर से सरवजनिक जगाउं पर उन लोगों के परवेश पर पाबंदी लग सकती है जिन् में कोविड-19 टीका नहीं लगवाया है इनमें मेट्रो बस और कैप से लेकर माजार मौल धार्मिक्स्तल सिनेमा घर स्टेडियम पार्क सरकारी दफ्तर समारक आदिश शामिद है यानि कि अगर आप सोचने हैं कि मंदिर गुर्दवारे चले जाएंगे तो अर्विंद केज मंदिर वाल ने त्यारी कर लिया है कि आपने अगर टीका नहीं लगवाया तो आप मंदिर गुर्दवारे चर्च या मस्जिद भी नहीं जा सकते इस पर चर्चा करेंगे लेकिन पहले ख़बर देख लेती हैं आगे विदेश में भी सत्तियें की जा रही हैं विदेश में अमेरिका में कई प्रांतों और कंपनियों ने कोवीड टीका करन अनिमारे किया वशिंग्टन स्टेट युनिवरस्टी ने टीका नहीं लगवाने पर मुफ्त फुटबाल कोच को बरखास्त न्यूजिलेंड के बारे में खबर है क्रोना योदाओं और शिश्कों के लिए नो जैब, नो जॉब, निती पेश की इसके तहाद कोवीड टीका नहीं लगवाने वाले करमचारियों को नोकरियों से हाथ दोना पड़ेगा शुकर है यह नोबत अभी इंडिया में नहीं आई है कि आपने अगर टीका नहीं लेगाए तो आपको नोकरी से हाथ दोना पड़ेगा हालागी इंडारेक्टली तो प्राइवेट सरकारी करमचारियों को कहा ही जा रहा है कि आप टीका लगवाईए नहीं तो ना आईए छुट्टी लेकर बाढ़ जाईए तो हर तरह की से उनको परिशान तो किया ही जा रहा है हालागी दिल्नी में या भारत में अभी तक टीका अनिवारे नहीं है भारत में चलो खबर पढ़ते हैं आगे खबर क्या है लात्विया कोविट टीका लगवाने से इंकार करने वाले जन प्रतिनिदियों के संसत प्रांती असेंबली में किसी भी बैस में हिसा लेने या बिल पर मद्दान करने पर पबंदी लगा है आस्ट्रिया नीदर लैंड में अस्ट्रिया में टीका नहीं लगवाने वाले लोगों को घरों में कैद रर्ने का देश है देखिए सरकारओं की ताना शाही देखिए आस्ट्रिया नीदर लेंड की सरकार कह रही हैं कि अगर आपने टीका नहीं लगवाया तो आप घरों में कैद हो जाईए यानि कि लॉगडॉं में रही है और आप कि सिर्फ जलूरी समान की खरीदारी करने के कारण आप सिर्फ बाहर जा सकते हो अभी दिल्ली में ऐसा नहीं हुआ है हो जाएगा अगर जिस परकार की नितियां चल नहीं है सिंगाबूर टीका करन नहीं करवाने वाले लोगों को क्रोना की जद में आने पर इलाज का खर्च खुद उठाना पड़ेगा सरकार्ज की ओर से किसी भी तरह की नहीं मिलेगी मत का पेपर है हिंदुस्तान जिसमें जो बड़ी खबर दी है कि कोविटी का नहीं लिगवाने पर आपकी आजादी आने जाने की आवाज आई की अजादी छिन सकती है तो अब इस खबर पर कुछ चर्चा कर लेते हैं मैं प्रफेसर अशोक रोड़ा आप देख रहे हैं सच्छ न्यूस ट्रॉंटी फॉर्स मैं घर के अंदर हूं लेकिन फिर भी मैंने मास्क लगाया होगा है यह मास्क मैंने इसलिए लगाया है कि मैं आपको बताना चाहता हूं कि वैक्सीन आपको इतना प्रोटेक्ट नहीं कर रहे हैं जितना यह मास्क प्रोटेक्ट कर रहे हैं अगर आपने मास्क लगाया है तो तो आप सेफ आपको infection नहीं हो सकता हूं लेकिन अगर आपने वैक्सीन लगवाई होई है तो तब भी आपको infection हो सकता है लेकिन इन सरकारों को कौन समझाए इस बात को है यह तो उल्टे सीधे कानून लागू करने पे लगे हुमें हैं यह सरकारें कह रही हैं कि आप बस नहीं पकड़ सकते आप मैट्रों में नहीं जा सकते मैं इसे एक बात पूछना चाहता हूं यह जो मुख्य मंत्री हैं यह परधान मंत्री हैं अलग अलग देशों के जो यह नियम लागू कर रहे हैं मेरा अपना शरीर है मैं टीका लगवाऊं या ना लगवाऊं यह मेरी मर्जी है ना यह जबर्दस्ति ठोकोगे कल एक न्यूस 24 चैनल में डॉक्टर्स आयवे थे बैस कर रहे थे ओमिकॉर्ण वाइरस के उपर वहां पर एक बड़े परसिद्ध डॉक्टर थे मैं नाम नहीं लेना चाहूंगा उनका बड़े परसिद्ध डॉक्टर है अपना उनका गुर्ग्राम में उनका अपना होस्पिटल है वह कह रहे थे कि टीका जो नहीं लगवा रहे न तो पकड़ो उनको ठोको यह शब्द थे उनके पकड़ो और ठोको यानि कि जबर्दस्ती आप टीका लगवा क्यों भाई क्यों लगवाएं जबर्दस्ती टीका मैंने टीका नहीं लगवाया तो आप क्या मुझे जबर्दस्ती टीका ठोकोगे मेरा शरीर है मुझे मालूम है मैं कौन सी दवाई खाऊं कौन सी दवाई ना लूँ डॉक्टर जो एडवाईज करेगा लेकिन फैसला तो मुझे लेना है ना आप किसी से जबर्दस्ती कैसे कर सकते हो हम एक लोगतांतरिक देश में रह रहे हैं हमारे लोगतांतरिक अधिकारों का आप हनन करना चाहते हैं दिल्ली के मुखे मंतरी अर्विंद केजरिवाल आप कह रहे हैं और आपने डिडिम में दिल्ली डिस्ट्रिक डिजास्टर मनेजमेंट कमेटी को यह परस्ताब भेजा है कि 15 दिसमबर से हम यह कानून बनाने जा रहे हैं यह नियम बनाने जा रहे हैं कि आप बस में नहीं सफर कर सकते मेट्रों में नहीं कर सकते मंदिर नहीं जा सकते किसी जगा नहीं जा सकते हैं अरे भाई आप एक काम क्यों नहीं करते हैं एक जिन लोगों ने टीका नहीं लगवाया है उनको एक लाइन में खड़े कर दो और गोली से उड़ा दो उनको सबको गोली मार दो जिन्होंने टीका नहीं लगवाया किस्साई कटम यह तो सबसर्व गुंडा कर दी है न आप किसी के उपर जवरतस्ती कर रहे हो कि आप टीका नहीं लगवावगे तो आप बहर नहीं जा सकते यह नहीं त्यार हूँ क्या आप गरंटी देता हो कि अगर मुझे कुछ हो जाता है तो आप मेरे परीवार को 5 करोड़ पर दोगे मेरी परिवार को 5 करोडर पर अगर कि किसी साइड इफेक्ट से मेरी जान चली जाती है तो क्या आप दोगे अब लिखे-दो एफिडेपिट दो मैं लगवाने के लिए त्यार हूं नहीं दे सकते ना तो आपको किसी से जोड़ जबरदस्ती करने का भी हक नहीं है कि यह मैं उन सरकारों को बताना चाहता हूं जो यह नियम बार रही है चाहे वो दिल्ली सरकार हो चाहे करनाटका की सरकार हो करनाटका में भी ऐसा ही एक नियम लागू आज वहां भी पब्लिक प्लेस के लिए आपको वैक्सीन लगवानी जुरूरी है कि सबसे सीधा सुवाल यह है कि वेक्सीन आपको infection से पोटेक्ट नहीं करते हैं पोटेक्ट क्या परता है आपको मास्क डॉक्टर्स यह कहते हैं कि वेक्सीन से ठीक है infection होगा लेकिन माइल्ड होगा लेकिन वैक्सीन जिसने लगवाई हुई है वो दूसरे को इंफेक्शन फैला सकता है उसको नहीं रोग सकते है तो फिर वैक्सीन कंपल्सरी क्यों क्यों जबरदस्ती दिल्ली के बजारों में देख लो बिना मास के आपको लोग गूंते नजर आ रहींगे उनको क्योंने ठोकते जी क्योंनी उनको मास के लिए करते कि मास नहीं लगाया तो उनके लिए कोई कानून नहीं है बीड में जो नेता लोग हैं उस सारे कहीं भी सेमिनार में चले जाओं मैं खुद कबरिज के लिए जाता हूं बहुत कम 10 परसेंट लोगों ने मास लगाया होता है 90 परसेंट लोगों ने मास नहीं लगाया उनको ठोको उनको पूछो आम जंता भेह आप प्रतिबन लगा रहे हो जब चुनाव आते हैं तो सारे नियम कानून खत्म और अब जब ओमी कोन आ गया है तो अब आपको नियम कानून जादा गया है और ओमिकॉन अगर इंफेक्शन हो भी गया तो वो एक माइड है कोई अभी गंबीर बिमारी नहीं है आपके शरीर में नेच्रोल इम्मुनिटी आएगी और जो नेच्रोल इम्मुनिटी होती है वो सबसे मुझे जून में कॉविड हुआ था उसके बाद दुबारा कॉविड नहीं हुआ मैंने इंजेक्शन भी नहीं कोई वैक्सिनेशन भी नहीं किया डेड़ साल हो गया है मैं सुरक्षित हूँ बाहर भी जाता हूं लेकिन मास्क हमेशा पहंता हूं मास्क नहीं उतारता है तो कोई वेक्सीन ना लगवा है यह उसकी अपनी इच्छा कि अ वैक्सीन पे कई लोगों के साइड इफट्स हो रहे हैं कई लोगों की मेरे कई नोन में कई लोगों ऐसे हैं जिनकी जान चली गई हाट अटाइक्स हो रही है लोगों को लेडिस को दिक्कत आ रही है कई लेडिस को गाइनी प्रॉब्लम्स हो रही है वेक्सीन लगवाने के बाद कई केसिज आए हैं मेरे नोन में आए हैं कुछ जानकारी में आए हैं कि 40 प्लस एज की और विमेन के जिन्होंने वैक्सीन लगवाई और उसके बाद उनको ब्लीडिंग होगी और उनको यूटरस तक उनका रिमूव करना पड़ गया हार्ट अटेक के कई कैसिस मेरे सामने आये हैं तो यह आपके इच्छा है कि आप वैक्सीन लगवाओ ना लगवाओ कोई सरकार आपके उपर पवंदी या जवर्दस्ति नहीं कर सकते हैं कि आप क्या सोचते हैं क्या इस परकार जो नियम बनते हैं इन नियमों से आप सहमत हैं और सरकार की जो नितियां है अब सरकार घरगर जा रही है कि आपने टीका लगवाया नहीं लगवाया और आप नहीं चात्य वह लगवा रहे हैं कि आसा कर रहे हैं तो अगर आप ऐसा कर रहे हैं तो यह आपके अधिकारों का हनन है आपके अधिकार ये हैं भारत की सरकार की आप वेबसाइट पर जाएए उस पर लिखा हुआ है कि वैक्सिनेशन ओसी पर यह जरूरी नहीं वैक्सिनेशन कमपलिशरी नहीं है को है इसलिए आपसे जबरदस्सी नहीं कर सकता राकिक्व डॉक्तर्स काम जब को अगंगे। और वो भी आपके सामने रखेंगे। ह пожlory ज्यादा दा क्र इस बारे वह बात करने के लिए त्यार कि ऑपिर भी कोशिच करते हैं कुछ डॉक्तर कि कि किया कहते हैं अग्ले अप्रिसोड में बात करेंगे सर्च न्यूस 24-7 से प्रफेसर अशोक रोडा नमस्कार और इस वीडियो को ज़्यादा ज़्यादा शेयर करिए जिससे लोगों तक बात पहुंचे और लोग अपना फैंसले खुद ले सके सरकारों के दबाब में नहीं धन्यादा